हमारा अगला श्लोक है ये साम न विद्या न तपो न दानम ज्ञानम न शीलम न गुणो न धर्मः। ते मर्त्यलोके भुवि भारभूता मनुष्य रूपेण मृगाश्चरन्ति। ये साम न विद्या न तपो न दानम ज्ञानम न शीलम न गुणो न धर्मः। इस पद में जो पहला जो शब्द आया है ये साम, यत मूल शब्द है, षष्ठी विभक्ति बहुवचन का यह रूप है और इसका तात्पर्य होता है जिनके, अर्थात जिस व्यक्ति के पास न, यह अव्यय पद है, निषेधवाचक अव्यय पद है, इसका तात्पर्य होता है नहीं। तपो, ये साम न विद्या न तपो न, तपो न, ये दोनों संधि युक्त पद हैं। संधि अलग करें तो तपः धन न इति तपो न, विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ यहाँ पर। इसी तरह से मृगाश्चरंती, यह जो पद आया है मृगाह धन चरंती, यहां भी विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। तो ये साम न विद्या, जिनके पास विद्या नहीं है, न तपो न तप है, न दानम न दान है, ज्ञानम न और ज्ञान भी नहीं है, शीलम गुणोण धर्म, शील भी नहीं है, गुण भी नहीं है और धर्म भी नहीं है। अर्थात ऐसा व्यक्ति जिसके पास न तो विद्या है, न वह तपस्या करता है, न कभी दान करता है, न कभी ज्ञानार्जन करता है, न शील अर्थात व्यवहार का पालन करता है, न उसके पास कोई गुण है और न ही वो किसी धर्म का पालन करता है। तो ऐसा जो व्यक्ति है वो कैसा है उसके बारे में बताया गया है। ते मर्त्य लोके, तो ऐसा व्यक्ति जिसके पास न विद्या है, न तप है, न दान है, न ज्ञान है, न शील है, न गुण है, न धर्म है, वे मर्त्य लोके अर्थात मृत्यु लोक में, इस संसार में, भुवि भूमि में अर्थात पृथ्वी पर, भारभूताः भार के समान हैं। अर्थात कोई व्यक्ति है जिसके पास न विद्या है, न तप है, न दान है, न शील है, न गुण है, न धर्म है, वो व्यक्ति मृत्यु लोक में इस धरती पर भारभूताः भार के समान हैं।
वह व्यक्ति दिखता ज़रूर है मनुष्य जैसा, मनुष्य है भी, लेकिन वो कैसा मनुष्य है उसके बारे में बताया जा रहा है। कहा गया मनुष्य रूपेण मृगाश्चरंती, वह दिखता मनुष्य है, है भी मनुष्य, लेकिन मनुष्य के रूप में वह मृगाश्चरंती पशु की तरह विचरण करने वाला है। जिस तरह से धरती पर विभिन्न पशु विचरण करते हैं, उसी तरह से गुणों से विहीन व्यक्ति उस पशु के समान होता है और पशु जैसे विचरण करता है, वैसा ही वह व्यक्ति भी धरती पर विचरण करता है। इसलिए कहा गया ये साम न विद्या न तपो न दानम ज्ञानम न शीलम गुणो न धर्मः। अर्थात यदि हमें उस पशुता से मनुष्यत्व की ओर आना है, हमें मनुष्य बनना है, तो हमें विद्या अर्जित करना चाहिए, हमें तप करना चाहिए, हमें दान आदि धर्म का पालन करना चाहिए, ज्ञान का अर्जन करना चाहिए, हमें व्यवहारशील बनना चाहिए, हमें गुणों के ग्राहक बनना चाहिए और धर्म का पालन करना चाहिए। कौन से धर्म का? मानवता के धर्म का पालन करना चाहिए। तो यदि हम ऐसा करते हैं तब सही अर्थ में मनुष्य कहलाने के अधिकारी हैं, अन्यथा हम इस धरती पर जैसे पशु विचरण करते हैं उसी तरह से मनुष्य होते हुए भी पशु के समान विचरण करने वाले प्राणी ही कहे जाएंगे। प्यारे बच्चों, अभी हम ये जो श्लोक देख रहे हैं, आइए इसका अर्थ देखते हैं। ये साम न विद्या, जिनके पास न विद्या है, न तपो न तप है, न दानम न दान है, ज्ञानम न शीलम गुणो न धर्मः। ज्ञान, उत्तम चरित्र, गुण और धर्म भी नहीं है। ते मर्त्य लोके, वे इस मृत्यु लोक में भुवि, भूमि पर, धरती पर भारभूता, भार स्वरूप हैं और मनुष्य रूपेण, मनुष्य के रूप में मृगाश्चरंती, पशु के समान विचरण करते हैं। अर्थात यदि हमें मनुष्यत्व को धारण करना है, मनुष्यत्व को प्राप्त करना है, तो हमें विद्या होना चाहिए। जितने गुण यहाँ बताए गए हैं, जैसे विद्या है, तप है, दान है, ज्ञान है, शील है, गुण है, धर्म है, इनमें से ये सभी हो तो अच्छी बात है, सभी ना हो तो कुछ हो, तब हम मनुष्य कहला सकते हैं, और यदि इनमें से कोई भी नहीं है तब निश्चित रूप से हम मनुष्य कहलाने के अधिकारी नहीं हैं। हम मनुष्य तो रहेंगे, मनुष्य जैसे दिखेंगे, लेकिन हम मनुष्य नहीं कहला सकते। ऐसे में हम जो हैं वो पशु के समान हो जाएंगे, ऐसा ये कहा गया है। श्लोक में आप देखें, ये साम जो पद आया है, यह जो पद है यत शब्द है, षष्ठी विभक्ति बहुवचन का यह रूप है। शीलम कहा गया है, शीलम का तात्पर्य होता है व्यवहार। धर्म, प्रश्न पूछा जा सकता है, धर्म इति पदस्य विलोम पदम लिखत, अर्थात धर्म इस पद का विलोम पद लिखिए। तो धर्म इति पदस्य विलोम पदम अस्ति अधर्मः। ते मर्त्यलोके भुवि भारभूता, ध्यान दीजिएगा यहां पर यह जो ते शब्द आया है ये बहुत महत्वपूर्ण शब्द है। इस शब्द के अनेक अर्थ होते हैं, अनेक रूपों में इसका प्रयोग होता है। ते यह तद शब्द है, तद का मतलब होता है वह, और इसका रूप जो है तीनों लिंगों में बनता है। स्त्रीलिंग में पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग, तीनों लिंगों में तद शब्द के रूप बनते हैं और तीनों लिंगों में बनने वाले रूपों में ते शब्द का प्रयोग होता है। तद का पुल्लिंग में रूप होता है सह तौ ते, सह तौ ते। तो ते जो है तद शब्द का पुल्लिंग रूप प्रथम विभक्ति बहुवचन का यह रूप है, और इसका तात्पर्य होता है सह का मतलब होता है वह, और तौ का मतलब होता है वे दोनों, और ते का मतलब होता है वे सब। कहाँ? पुल्लिंग में। इसी तरह से स्त्रीलिंग में देखते हैं, तद शब्द है, इसका तात्पर्य होता है वह, और सर्वनाम शब्द है तद। तो तद शब्द का स्त्रीलिंग में रूप बनता है सा ते ताह, ताम ते ताह। तो प्रथमा विभक्ति और द्वितीय विभक्ति द्विवचन में ते यह रूप आया है, और द्विवचन में यदि ते है प्रथम विभक्ति और द्वितीय विभक्ति में, तो क्या हुआ? ये स्त्रीलिंग का यह रूप यह रूप हुआ। इसी तरह से नपुंसक लिंग में भी इसका प्रयोग होता है। नपुंसक लिंग में इसका रूप प्रयुक्त होता है क्या? तत् ते तानि, तत् ते तानि, अर्थात प्रथम विभक्ति और द्वितीय विभक्ति के द्विवचन नपुंसक लिंग में भी ते इस शब्द का प्रयोग होता है। तो ते शब्द को यदि आपको पहचानना है तो तद मूल शब्द है, प्रथम विभक्ति पुल्लिंग का रूप बहुवचन में, तद स्त्रीलिंग प्रथम विभक्ति और द्वितीय विभक्ति द्विवचन में। इसी तरह से तद प्रथम विभक्ति और द्वितीय विभक्ति, तद प्रथम विभक्ति और द्वितीय विभक्ति द्विवचन में यह प्रयुक्त होता है। तो इस तरह से ते जो शब्द है ये अलग अलग अर्थों में प्रयुक्त होता है। और इसके साथ ही युष्मद, युष्मद का मतलब होता है तुम, वहां पर भी इसका रूप मिलता है। युष्मद शब्द की यदि चतुर्थी विभक्ति आप देखें तो तुभ्यम ते युवाभ्याम वाम युष्मभ्यम वह, यहां पर चतुर्थी विभक्ति में तुभ्यम ते, तो चतुर्थी विभक्ति एक वचन में इसका रूप प्रयुक्त होता है। इसी तरह से युष्मत शब्द में ही षष्ठी विभक्ति में इसका रूप पुनः प्रयुक्त होता है। तव ते यो योह वाम युष्माकम वह, तो तव ते, तो ते का प्रयोग जो है वहां पर भी षष्ठी विभक्ति एक वचन में इसका रूप देखने को मिलता है। तो इस तरह से ते शब्द जो है इसके अनेक रूप देखने को हमें मिलते हैं। यहाँ पर जो ते शब्द प्रयुक्त हुआ है यह पुल्लिंग का है, तद का रूप है और इसका तात्पर्य होता है वे। आइए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला श्लोक है सुखार्थिनः कुतो विद्या नास्ति विद्यार्थिनः सुखम, सुखार्थी वा त्यजेत विद्या विद्यार्थी वा त्यजेत सुखम। इस श्लोक में विद्यार्थी के लक्षण को बताया गया है। आप सभी विद्यार्थी हैं जो विद्या की चाह रखता है, उनका आचरण कैसा होना चाहिए, उन्हें कि, किन चीनों चीज़ों का उन्हें किन चीज़ों का पालन करना चाहिए और किन चीज़ों का त्याग करना चाहिए, इसके विषय में इस श्लोक में बताया गया है। विद्यार्थिनः कुतो विद्या सुखार्थिनः सुख धन अर्थिनः इति सुखार्थिनः। सुख धन अर्थिनः यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। जैसे गुणी से गुणिनः होता है वैसी अर्थी से अर्थिनः, चाहने वाले, बहु अर्थिनः, यह प्रथम विभक्ति बहुवचन का रूप है। अर्थी मूल शब्द है, प्रथम विभक्ति बहुवचन का रूप है। इसका तात्पर्य होता है सुख की इच्छा रखने वाले। सुखार्थिनः कुतो विद्या, कुतो विद्या का तो यह भी संधि पद है, संधि अलग करें। कुतः धन विद्या इति कुतो विद्या, यहाँ पर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। नास्ति, न धन अस्ति इति नास्ति, यहाँ दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है।
विद्यार्थिनः, विद्याधन अर्थिनः इति विद्यार्थिनः, विद्यायाः अर्थिनः, ऐसा कहेंगे तो ये समास विग्रह हुआ और यहाँ पर षष्ठी तत्पुरुष समास का प्रयोग हुआ। इसी तरह से सुखार्थिनः, विद्यार्थिनः, इन पदों का भी आप समास विग्रह कर सकते हैं। तो संस्कृत में कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनमें संधि भी होती है और समास भी होता है। तो सुखार्थिनः और विद्यार्थिनः इसी तरह के पद हैं। सुखार्थी वा त्यजेत विद्याम, विद्यार्थी वा त्यजेत सुखम। तो सुखार्थिनो कुतो विद्या, कुतः का मतलब होता है कहाँ से। तो सुखार्थिनः सुखस्य अर्थिनः इति सुखार्थिनः, सुख की इच्छा रखने वाले को। आ, अर्थिनः, अर्थी मूल शब्द है, इसका प्रथम विभक्ति और द्वितीय विभक्ति बहुवचन का रूप बनता है अर्थिनः। तो सुख की इच्छा रखने वाले को, कुतः मतलब होता है कहाँ से, विद्या मतलब होता है विद्या या ज्ञान, अर्थात जो सुख की इच्छा करता है। विद्यार्थी जीवन के विषय में कहा जाता है कि विद्यार्थी जीवन जो है यह तपस्या का जीवन है। विद्यार्थी जीवन में हम जितनी कड़ी तपस्या करेंगे, कितना, जितना हम मेहनत करेंगे, जितना हम अपने शरीर को तपाएंगे, जितना हम अपने आप को विद्या अध्ययन के प्रति लगाएंगे, विद्या उतनी अधिक हमें प्राप्त होगी। यदि हम विद्या से भागेंगे तो विद्या हमसे और दूर चली जाएगी। तो जो विद्यार्थी हैं, जो विद्या की चाह रखते हैं, उन्हें सतत परिश्रम करना चाहिए। तो सुखार्थिनः कुतो विद्या, अर्थात जो व्यक्ति सुख की इच्छा करता है उसको विद्या प्राप्त नहीं होती है। या कहें कि सुखार्थिनः कुतो विद्या, अर्थात सुख की इच्छा करने वाले को विद्या कहाँ से, अर्थात सुख की इच्छा करने वाले व्यक्ति को विद्या की प्राप्ति नहीं हो सकती। नास्ति विद्यार्थिनः सुखम, और जो व्यक्ति, विद्यार्थी मूल शब्द है और विद्यार्थिनः यह बहुवचन, विद्यार्थी का बहुवचन विद्यार्थिनः। तो जो विद्यार्थी हैं, अर्थात जो विद्या की चाह रखने वाले हैं, इन्हें नास्ति सुखम, सुख नहीं मिलता है। अर्थात जब तक आप विद्या प्राप्त कर रहे हैं, जब तक सीख कर रहे हैं, सीख रहे हैं, तब तक आपका जीवन कैसा है, आपका जीवन जो है तप युक्त है। और ऐसे में आप सुख की कामना नहीं कर सकते हैं। आप यदि चाहेंगे कि मुझे विद्या भी प्राप्त मिल जाए, प्राप्त हो जाए और सुख भी मिल जाए, तो ये संभव नहीं है। दोनों परस्पर विरोधी हैं। आपको सुख मिलेगा या विद्या मिलेगी।
तो आपको यदि विद्या प्राप्त करना है तो आपको सुख को त्याग करना होगा। विद्यार्थी वा त्यजेत विद्याम, सुखार्थी वा त्यजेत विद्याम। जो व्यक्ति सुख की इच्छा करता है उसको विद्या त्याग देती है। इसी तरह से विद्यार्थी वा त्यजेत सुखम, और जो विद्यार्थी होता है वह, अर्थात विद्या को जो चाह करता है, विद्या को प्राप्त करने की जिनमें प्रबल इच्छा हो, वह अपने सुखों को त्याग देता है। इसलिए कहा गया विद्यार्थी वा त्यजेत सुखम, विद्यार्थी जो है वह अपने सुखों को त्याग देता है। तो सुखार्थिनः विद्यार्थिनः, ये दो पद ऐसे पद हैं जिनमें संधि भी है और समास भी है, तो दोनों आपको पृथक करने के लिए परीक्षा में पूछा जा सकता है। आइए श्लोक का अर्थ समझते हैं। विद्यार्थिनः कुतो विद्या नास्ति विद्यार्थिनः सुखम, तात्पर्य होता है सुख चाहने वाले को विद्या कहाँ, और सुख चाहने अर्थात सुख चाहने वाले को विद्या की प्राप्ति नहीं होती है। इसलिए सुख चाहने वाला अर्थात विद्यार्थी विद्या का आ, नास्ति विद्यार्थिनः सुखम, और जो विद्या की चाह रखने वाला होता है वो सुख को त्याग देता है। अर्थात आपको सुख मिलेगा या विद्या मिलेगी, दोनों एक साथ नहीं मिल सकते हैं। सुखार्थी जो होता है उसको विद्या त्याग देती है, और जो विद्यार्थी होता है वह अपने सुखों को त्याग देता है, तब वह सफल विद्यार्थी बन पाता है और इस तरह से वह विद्या को प्राप्त कर ज्ञानवान बन पाता है। तो यहाँ पर जो सुख की चाह रखने वाले हैं उनके विषय में और जो विद्या की चाह रखने वाले हैं उनके विषय में श्लोक में बताया गया है। परीक्षा में प्रश्न पूछा जा सकता है कि यह जो श्लोक है, इस श्लोक में अव्यय पद कौन सा है? विद्यार्थिनः कुतो विद्या नास्ति विद्यार्थिनः सुखम, विद्या सुखार्थी वा त्यजेत विद्याम विद्यार्थी वा त्यजेत सुखम अस्मिन् श्लोके अव्यय पदम चिनुत। अर्थात यह जो श्लोक है इसमें जितने अव्यय पद आए हैं इनको चुन करके हमें लिखना है।
तो आपको देखना होगा कि अव्यय पद कौन कौन से हैं। जैसे न, नास्ति के साथ मिला हुआ है तो न क्या है, यह अव्यय पद है, निषेधवाचक अव्यय पद है। और इसी तरह से वा वा का तात्पर्य होता है अथवा या या। तो यह भी क्या है, यह संयोजक अव्यय पद है। तो न भी अव्यय है और वा भी अव्यय पद है। तो इस तरह से इन अव्यय पदों को आप चुनकर निकाल लीजिए, मैं अलग कर दीजिए। तो अव्यय पदों की इस तरह से आप पहचान कर इन्हें अलग कर सकते हैं। इसी तरह से श्लोक में त्यजेत यह क्रियापद प्रयुक्त हुआ है और इसका अर्थ होता है त्याग करना या छोड़ना। कभी-कभी इससे संबंधित प्रश्न पूछा जा सकता है, जैसे मुंचेत इति क्रियापदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। जैसे आप हिंदी आदि भाषाओं में पर्याय और विलोम पद पढ़ते हैं, इसी तरह से संस्कृत में भी विलोम एवं पर्याय पद हैं, न केवल शब्दों के अपितु क्रियाओं के भी हैं। तो जैसे यहाँ पर मुंचेत यह जो क्रियापद है, इसका पर्याय कौन सा इस श्लोक में प्रयुक्त हुआ यह पूछा गया है। तो मुंचेत इति क्रियापदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति त्यजेत। मुंचेत मतलब ही छोड़ना होता है और त्यागेत का, त्यजेत का मतलब भी क्या होता है, छोड़ना या त्यागना होता है। इसलिए मुंचेत का पर्याय क्या हुआ, त्यजेत। इसी तरह से दुखम इति पदस्य विपर्यय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, अर्थात सुख, दुख का विलोम पद इस श्लोक में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है। तो सुखम इति पदस्य दुखम इति पदस्य पर्याय रूपेण अस्मिन् श्लोके प्रयुक्तम, अर्थात सुख जो है दुख के पर्याय के रूप में इस श्लोक में प्रयुक्त हुआ है, ऐसा आप उत्तर दे सकते हैं। प्यारे बच्चों ध्यान दीजिएगा, श्लोक से संबंधित तरह तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। श्लोक का भावार्थ पूछा जा सकता है, अर्थ पूछा जा सकता है, या किसी पद विशेष को पहचानने के लिए कहा जा सकता है, अव्यय पदों को चिन्हांकित करने के लिए कहा जा सकता है, या किसी शब्द के विलोम या पर्याय पद को पहचानने के लिए कहा जा सकता है। इसी तरह से यह भी कहा जा सकता है कि अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त क्रियापदम चिनुत, अर्थात इस पद में, इस वाक श्लोक में जो क्रियापद प्रयुक्त हुआ है उसका चयन करें। तो अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त क्रियापदम अस्ति त्यजेत।
छोड़ देना चाहिए। कभी-कभी त्यजेत ये क्रिया जो पद है, इसका आपको पहचान करने के लिए भी पूछा जा सकता है, तो इसके लिए भी आपको तैयार रहना है। तो आप सभी अपने जो विभिन्न शब्द हैं, शब्दों के जो रूप हैं, इनकी भली भांति जानकारियाँ रखिए और साथ ही जो विभिन्न धातुएं हैं, उन धातुओं के रूपों का भी, जो विभिन्न रूप लकारों में जिनके रूप चलते हैं, इसकी भी आप तैयारी रखें, तो निश्चित रूप से इस तरह के जो प्रश्न पूछे जाते हैं, इनके उत्तर आप भली भांति दे सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला श्लोक है, आइए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला श्लोक है, सुखार्थिनः कुतो विद्या नास्ति विद्यार्थिनः सुखम, सुखार्थी वा त्यजेत विद्या विद्यार्थी वा त्यजेत सुखम। इस श्लोक में विद्यार्थी के लक्षण को बताया गया है। आप सभी विद्यार्थी हैं, जो विद्या की चाह रखता है उनका आचरण कैसा होना चाहिए, उन्हें कि, किन चीनों चीज़ों का उन्हें किन चीज़ों का पालन करना चाहिए और किन चीज़ों का त्याग करना चाहिए, इसके विषय में इस श्लोक में बताया गया है। विद्यार्थिनः कुतो विद्या सुखार्थिनः सुख धन अर्थिनः इति सुखार्थिनः। सुख धन अर्थिनः यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। जैसे गुणी से गुणिनः होता है, वैसे अर्थी से अर्थिनः, चाहने वाले, बहु अर्थिनः, यह प्रथम विभक्ति बहुवचन का रूप है। अर्थी मूल शब्द है, प्रथम विभक्ति बहुवचन का रूप है। इसका तात्पर्य होता है सुख की इच्छा रखने वाले। सुखार्थिनः कुतो विद्या, कुतो विद्या का तो यह भी संधि पद है, संधि अलग करें। कुतः धन विद्या इति कुतो विद्या, यहाँ पर विसर्ग संधि का प्रयोग हुआ है। नास्ति, न धन अस्ति इति नास्ति, यहाँ दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। विद्यार्थिनः, विद्याधन अर्थिनः इति विद्यार्थिनः, विद्यायाः अर्थिनः ऐसा कहेंगे तो यह समास विग्रह हुआ और यहाँ पर षष्ठी तत्पुरुष समास का प्रयोग हुआ। इसी तरह से सुखार्थिनः, विद्यार्थिनः, इन पदों का भी आप समास विग्रह कर सकते हैं। तो संस्कृत में कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनमें संधि भी होती है और समास भी होता है। तो सुखार्थिनः और विद्यार्थिनः इसी तरह के पद हैं।
सुखार्थी वा त्यजेत विद्याम, विद्यार्थी वा त्यजेत सुखम। तो सुखार्थिनो कुतो विद्या, कुतः का मतलब होता है कहाँ से। तो सुखार्थिनः सुखस्य अर्थिनः इति सुखार्थिनः, सुख की इच्छा रखने वाले को। आ, अर्थिनः, अर्थी मूल शब्द है, इसका प्रथम विभक्ति और द्वितीय विभक्ति बहुवचन का रूप बनता है अर्थिनः। तो सुख की इच्छा रखने वाले को, कुतः मतलब होता है कहाँ से, विद्या मतलब होता है विद्या या ज्ञान, अर्थात जो सुख की इच्छा करता है। विद्यार्थी जीवन के विषय में कहा जाता है कि विद्यार्थी जीवन जो है यह तपस्या का जीवन है। विद्यार्थी जीवन में हम जितनी कड़ी तपस्या करेंगे, कितना, जितना हम मेहनत करेंगे, जितना हम अपने शरीर को तपाएंगे, जितना हम अपने आप को विद्या अध्ययन के प्रति लगाएंगे, विद्या उतनी अधिक हमें प्राप्त होगी। यदि हम विद्या से भागेंगे तो विद्या हमसे और दूर चली जाएगी। तो जो विद्यार्थी हैं, जो विद्या की चाह रखते हैं, उन्हें सतत परिश्रम करना चाहिए। तो सुखार्थी ना कुतो विद्या, अर्थात जो व्यक्ति सुख की इच्छा करता है उसको विद्या प्राप्त नहीं होती है। या कहें कि सुखार्थी ना कुतो विद्या, अर्थात सुख की इच्छा करने वाले को विद्या कहाँ से, अर्थात सुख की इच्छा करने वाले व्यक्ति को विद्या की प्राप्ति नहीं हो सकती। नास्ति विद्यार्थिनः सुखम, और जो व्यक्ति, विद्यार्थी मूल शब्द है और विद्यार्थिनः यह बहुवचन, विद्यार्थी का बहुवचन विद्यार्थिनः। तो जो विद्यार्थी हैं, अर्थात जो विद्या की चाह रखने वाले हैं, इन्हें नास्ति सुखम, सुख नहीं मिलता है। अर्थात जब तक आप विद्या प्राप्त कर रहे हैं, जब तक सीख कर रहे हैं, सीख रहे हैं, तब तक आपका जीवन कैसा है, आपका जीवन जो है तप युक्त है। और ऐसे में आप सुख की कामना नहीं कर सकते हैं। आप यदि चाहेंगे कि मुझे विद्या भी प्राप्त मिल जाए, प्राप्त हो जाए और सुख भी मिल जाए, तो ये संभव नहीं है। दोनों परस्पर विरोधी हैं। आपको सुख मिलेगा या विद्या मिलेगी। तो आपको यदि विद्या प्राप्त करना है तो आपको सुख को त्याग करना होगा। विद्यार्थी वा त्यजेत विद्याम, सुखार्थी वा त्यजेत विद्याम, जो व्यक्ति सुख की इच्छा करता है उसको विद्या त्याग देती है। इसी तरह से विद्यार्थी वा त्यजेत सुखम, और जो विद्यार्थी होता है वह, अर्थात विद्या को जो चाह करता है, विद्या को प्राप्त करने की जिनमें प्रबल इच्छा हो, वह अपने सुखों को त्याग देता है।
इसलिए कहा गया, विद्यार्थी वा त्यजेत सुखम। विद्यार्थी जो है वह अपने सुखों को त्याग देता है। तो सुखार्थिनः, विद्यार्थिनः, ये दो पद ऐसे पद हैं जिनमें संधि भी है और समास भी है। तो दोनों आपको पृथक करने के लिए परीक्षा में पूछा जा सकता है। आइए श्लोक का अर्थ समझते हैं। विद्यार्थिनः कुतो विद्या नास्ति विद्यार्थिनः सुखम। तात्पर्य होता है, सुख चाहने वाले को विद्या कहाँ और सुख चाहने अर्थात सुख चाहने वाले को विद्या की प्राप्ति नहीं होती है। इसलिए सुख चाहने वाला अर्थात विद्यार्थी विद्या का आ, नास्ति विद्यार्थिनः सुखम, और जो विद्या की चाह रखने वाला होता है वो सुख को त्याग देता है। अर्थात आपको सुख मिलेगा या विद्या मिलेगी, दोनों एक साथ नहीं मिल सकते हैं। सुखार्थी जो होता है उसको विद्या त्याग देती है और जो विद्यार्थी होता है वह अपने सुखों को त्याग देता है, तब वह सफल विद्यार्थी बन पाता है और इस तरह से वह विद्या को प्राप्त कर ज्ञानवान बन पाता है। तो यहाँ पर जो सुख की चाह रखने वाले हैं उनके विषय में और जो विद्या की चाह रखने वाले हैं उनके विषय में श्लोक में बताया गया है। परीक्षा में प्रश्न पूछा जा सकता है कि यह जो श्लोक है, इस श्लोक में अव्यय पद कौन सा है? विद्यार्थिनः कुतो विद्या नास्ति विद्यार्थिनः सुखम, विद्या सुखार्थी वा त्यजेत विद्याम विद्यार्थी वा त्यजेत सुखम अस्मिन् श्लोके। अव्यय पदम चिनुत, अर्थात यह जो श्लोक है इसमें जितने अव्यय पद आए हैं इनको चुन करके हमें लिखना है। तो आपको देखना होगा कि अव्यय पद कौन कौन से हैं। जैसे न, नास्ति के साथ मिला हुआ है तो न क्या है, यह अव्यय पद है, निषेधवाचक अव्यय पद है। और इसी तरह से वा, वा का तात्पर्य होता है अथवा या या, तो यह भी क्या है, यह संयोजक अव्यय पद है। तो न भी अव्यय है और वा भी अव्यय पद है। तो इस तरह से इन अव्यय पदों को आप चुनकर निकाल लीजिए, मैं अलग कर दीजिए। तो अव्यय पदों की इस तरह से आप पहचान कर इन्हें अलग कर सकते हैं। इसी तरह से श्लोक में त्यजेत यह क्रियापद प्रयुक्त हुआ है और इसका अर्थ होता है त्याग करना या छोड़ना। कभी-कभी इससे संबंधित प्रश्न पूछा जा सकता है, जैसे मुंचेत इति क्रियापदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम। जैसे आप हिंदी आदि भाषाओं में पर्याय और विलोम पद पढ़ते हैं, इसी तरह से संस्कृत में भी विलोम एवं पर्याय पद हैं, न केवल शब्दों के अपितु क्रियाओं के भी हैं। तो जैसे यहाँ पर मुंचेत, यह जो क्रियापद है, इसका पर्याय कौन सा इस श्लोक में प्रयुक्त हुआ यह पूछा गया है। तो मुंचेत इति क्रियापदस्य पर्याय पदम अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त पदम अस्ति त्यजेत। मुंचेत मतलब ही छोड़ना होता है और त्यागेत का, त्यजेत का मतलब भी क्या होता है? छोड़ना या त्यागना होता है। इसलिए मुंचेत का पर्याय क्या हुआ? त्यजेत। इसी तरह से दुखम इति पदस्य विपर्यय पदम अस्मिन् श्लोके किम पदम प्रयुक्तम, अर्थात सुख दुख का विलोम पद इस श्लोक में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है? तो सुखम इति पदस्य दुखम इति पदस्य पर्याय रूपेण अस्मिन् श्लोके प्रयुक्तम, अर्थात सुख जो है दुख के पर्याय के रूप में इस श्लोक में प्रयुक्त हुआ है, ऐसा आप उत्तर दे सकते हैं। प्यारे बच्चों ध्यान दीजिएगा, श्लोक से संबंधित तरह तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। श्लोक का भावार्थ पूछा जा सकता है, अर्थ पूछा जा सकता है, या किसी पद विशेष को पहचानने के लिए कहा जा सकता है, अव्यय पदों को चिन्हांकित करने के लिए कहा जा सकता है, या किसी शब्द के विलोम या पर्याय पद को पहचानने के लिए कहा जा सकता है। इसी तरह से यह भी कहा जा सकता है कि अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त क्रियापदम चिनुत, अर्थात इस पद में, इस वाक श्लोक में जो क्रियापद प्रयुक्त हुआ है उसका चयन करें। तो अस्मिन् श्लोके प्रयुक्त क्रियापदम अस्ति त्यजेत, छोड़ देना चाहिए। कभी-कभी त्यजेत यह क्रिया जो पद है इसका आपको पहचान करने के लिए भी पूछा जा सकता है, तो इसके लिए भी आपको तैयार रहना है। तो आप सभी अपने जो विभिन्न शब्द हैं, शब्दों के जो रूप हैं, इनकी भली भांति जानकारियां रखिए, और साथ ही जो विभिन्न धातुएं हैं उन धातुओं के रूपों का भी, जो विभिन्न रूप लकारों में जिनके रूप चलते हैं, इसकी भी आप तैयारी रखें, तो निश्चित रूप से इस तरह के जो प्रश्न पूछे जाते हैं इनके उत्तर आप भली भांति दे सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला श्लोक है।